हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं एक ईटीएफ के बारे में डिस्कस करना चाहता हूँ। मैंने इसके ऊपर यूट्यूब में और वीडियोस ढूँढने की कोशिश की तो मुझे मिला नहीं, और मैं बेसिकली इस ईटीएफ में और इस इंडेक्स में इंटरेस्टेड हूँ और देखना चाहता हूँ कि ये क्या है, तो वो चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो अगर आप मिड कैप के Mutual funds में इन्वेस्ट करते हैं या मिड कैप के ईटीएफ में इन्वेस्ट करते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग ईटीएफ हो सकता है। तो इस ईटीएफ का नाम है ICICI Prudential Sensex mid cap select ETF। इसका जो कोड है एनएससी पे वो ICICI M cap ये है। इसका अगर आप, ये मैं टिकर टेप यूज़ कर रहा हूँ, देखेंगे लास्ट वन ईयर का रिटर्न ये 34% दिखा रहा है। लास्ट फाइव ईयर का रिटर्न ये 101% दिखा रहा है। बेसिकली 2017 से अब तक मैक्स इसका 2016 से 112%, एसआईपी का रिटर्न दिखा रहा है 54.45%। तो इसका एक्सपेंस रेशियो क्या है? 0.15%। तो एक्सपेंस रेशियो तो ठीक है, एयूएम थोड़ा कम है बट ठीक है। लिक्विडिटी के हिसाब से देखते हैं, मीडियम लिक्विडिटी है, तो लिक्विडिटी भी ठीक है, बहुत हाई नहीं है बट लो भी नहीं है। तो कुल मिला के ये अच्छा फंड है। और अब इसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो ये बीएसई की साइट है, इस पे हम आते हैं, इस इंडेक्स के बारे में देखते हैं जिस पे ये बना हुआ है, S and P B S E mid cap select index. और इसमें कौन-कौन सी कंपनियां हैं, इसमें 30 कंपनियां हैं, 30 कंपनीज, जैसे ये आप देख सकते हैं सारी कंपनियां। Chola finance, Tata power, AU bank, Ashok Leyland, Bajaj holding, MRF, Muthoot finance, ACC, Federal bank, ZEEL, Zee India limited, Colpal, Colgate Palmolive, Tata consumer, Torrent pharma, Shriram transfer finance, Crompton, PFC, Pidilite industries, Biocon, Naukri, Trent, Page industries, SRF, Concor, Bharat forge, MFSL, Jubilant food, Apollo hospital, Voltas, IGL, BEL. So ये सारी इसमें कंपनीज हैं, ये आप देख सकते हैं। और ये लेकिन इंडेक्स बना कैसे, मुझे इसमें इंटरेस्ट है कि ये क्या है, मिड कैप सिलेक्ट का क्या मतलब, जब मिड कैप 150 है तो मिड कैप सिलेक्ट को हम क्यों चूज़ करें। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले तो यहाँ जाके एक डॉक्यूमेंट ओपन किया जिसमें सारे इंडेक्सेस के बारे में है। तो ये इसमें आप देख सकते हैं। S and P B S E mid cap select index, the index consist of thirty of the largest and most liquid companies within the S and P B S E mid cap. So S and P B S E mid cap जो इंडेक्स है उसमें से जो thirty largest, top thirty largest mid cap companies है, सबसे लिक्विड कंपनीज है, उसको इनमें इंक्लूड किया गया है। अब इसको कैसे बनाते हैं इसको थोड़ा और डिटेल देखते हैं। सिलेक्शन कैसे होता है इसमें स्टॉक्स का। At each semi annual rebalancing, साल में दो बार रीबैलेंसिंग होती है। Eligible companies must satisfy all of the following in order to be considered for index inclusion. So ये BSE mid cap में से have average daily float adjusted market capitalization greater than or equal to INR 20 billion, 20 billion से ज़्यादा उनका मार्केट कैप है। और have an annualized traded value greater than or equal to INR 10 billion, जो एनुअलाइज्ड ट्रेडेड वैल्यू हो वो 10 बिलियन से ज़्यादा हो। उसके अलावा have a turnover ratio greater than or equal to 20%, इनका टर्नओवर रेशियो 20% से ज़्यादा होना चाहिए। Have no more than 5 non trading days in the past 6 months, पिछले छः महीने में ऐसा ना हो कि पाँच दिन से ज़्यादा उसका नॉन ट्रेडिंग डेज हो, मतलब वो ट्रेडेड हो, ट्रेडिंग हो रही हो उसमें और अच्छा खासा वॉल्यूम हो। Second, company satisfying the criteria in step one, जो ऊपर का फॉल सेटिस्फाई कर रही हैं, are then ranked with the BSE sector by average daily float adjusted market cap, float adjusted market cap के हिसाब से। Companies with the rank greater than ten are excluded, जिनका रैंक टेन से ज़्यादा होता है वो एक्सक्लूड कर दी जाती हैं। The remaining companies after step two are then ranked based on average daily float adjusted market cap. So step two के बाद जो फिल्टर होके आती है उनको रैंक किया जाता है average daily float adjusted market cap के बेस पे। तो लार्जेस्ट मार्केट कैप वाली इसमें इंक्लूड होती हैं। The top twenty companies whether current constituent are selected for index inclusion, जो टॉप ट्वेंटी होती हैं वो चाहे अभी करंट इंडेक्स में हो करंटली या ना हो, उनको फिर इंक्लूड कर लिया जाता है। उसके बाद existing constituent rank twenty one, twenty one से फोर्टी तक जो रैंक होती हैं are selected in order of highest rank until the target constituent count of thirty is reached. उसके बाद जो जो हाईएस्ट होती हैं ट्वेंटी वन से फोर्टी के उनको इंक्लूड किया जाता है जब तक वो थर्टी हो नहीं जाती हैं। तो जैसे ट्वेंटी वन से थर्टी तक में भी हो सकती हैं। If after this step the largest constituent count is not achieved, the non-constituent rank 21 to 40 are selected in order of highest rank until the target constituent. तो पहले देखते हैं कि जो ऑलरेडी थे उसमें 21 से 40 में जो ऑलरेडी इस इंडेक्स का पार्ट थे उनको इंक्लूड करते हैं लास्ट के 10 स्टॉक्स के लिए। अगर वो पूरे नहीं होते हैं तब जाके वो स्टॉक्स देखते हैं जो पहले से इस इंडेक्स का पार्ट नहीं थे। तो एक ये हो गया। Regularity in the index.
Mid cap index is check for adherence of the four Securities and Exchange Board of India norms on a quarterly quarterly basis पे इन सारे नॉर्म्स सेबी के भी चेक होते हैं इसमें। उसके अलावा देख लेते हैं इसमें कुछ है। स्टार्ट डेट इनका जो है पंद्रह जून पंद्रह से माना जा रहा है। ये क्या चीज़ है आप देख सकते हैं सारे index base date and history availability. तो बेस डेट इनका लॉन्च डेट पंद्रह जून पंद्रह, ये सब बैक टेस्टेड है। और फर्स्ट वैल्यू डेट ये माना गया है, बेस डेट ये माना गया है, बेस वैल्यू ये है पाँच हज़ार। ओके, और ये है आपका यूएसडी ब्लूमबर्ग। अच्छा, टिकर्स क्या क्या वहाँ पे टिकर्स यूज़ हो रहे हैं सब में। Appendix in addition effective from छः इक्कीस छः दो हज़ार उन्नीस regulatory review in addition to the index construction and constituent weight rules employed by the index, the index is checked for adherence to the four SEBI norms. तो बेसिकली ये सेबी नॉर्म्स के बारे में बता रहा है। Current index constituent with the float adjusted market at least 16 million remain eligible for index. Okay, तो जैसे 20 बिलियन का, बट जो उससे कम पे वो भी एलिजिबल हैं। तो ये इनके बेसिकली ये फ्री फ्लोट मार्केट कैप के हिसाब से इसमें है, ऐड किया गया है। तो इनका अगर हम देखते हैं इंडेक्स का रिटर्न वगैरह, जैसे दिखा रहा है एक साल में, नीचे आप देख सकते हैं twenty nine point one six annualise, three years में annualise return seventeen point three six percent का है। फाइव इयर्स में इसका annualise return fourteen point two eight percent का है। टेन इयर्स में इसका annualise return eighteen point one three, तो एटीन परसेंट का एनुअलाइज रिटर्न एक अच्छा रिटर्न है। ये इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स वगैरह हैं, कौन कौन से इसमें स्टॉक्स हैं उसको आप देख सकते हैं। Characteristics, max market cap, launch date, ये सारा कुछ डिटेल इसमें दिया गया है। तो ये एक अच्छा है, मैं इसमें इन्वेस्ट कर रहा हूँ। ये मिड कैप वन फिफ्टी जो फंड है या ईटीएफ है, उसका एक अच्छा अल्टरनेटिव है। तो इसका एक्सपेंस रेशियो वगैरह भी काफ़ी कम है, तो इसको आप कंसीडर कर सकते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही, thank you.